कल असेंबली में पुरजोर से हमारे rajiv gandhi yuva mitra का मुद्दा उठा है। सरकार के पास अभी तक उसका कोई जवाब नहीं है। इस चक्कर में पूरे विपक्ष ने वॉकआउट कर दिया है। Rajiv gandhi yuva mitra पिछले तेरह दिनों से यहाँ पे बैठे हैं। सरकार के, सरकार की जो योजना है उनको अंतिम छोर पे बैठे वंचित व्यक्ति तक पहुंचाने का काम कर रहे थे सारे युवा। पूरे पुरजोर से राज्य सरकार की और केंद्र सरकार की जो सारी योजनाएं थी उनको घर घर तक पहुंचाने का काम कर रहे थे और भाजपा सरकार आते ही उनके ऊपर कांग्रेस कार्यकर्ता का टैग लगा के उनको बाहर करने का काम किया है। ये कतई बर्दाश्त नहीं किया जाएगा।
अभी तक कोई खास आश्वासन नहीं मिला है। कल हमारी विधानसभा में विपक्ष द्वारा बात उठाई गई थी, देखते हैं आज और बात उठाई जाएगी, हो सकता है सकारात्मक आश्वासन मिले। राजीव गांधी नाम से हो सकता है इस सरकार को दिक्कत हो और हम ये चाहते हैं कि सरकार से हमारा नाम परिवर्तन करें और नए नाम से हमें दोबारा ज्वाइन करवाएं।
नहीं, अभी तक किसी भी मंत्री ने कोई भी वार्ता नहीं की है बिल्कुल। और हमको पुलिस प्रशासन के द्वारा भी टॉर्चर भी किया जा रहा है, जैसे रात को लाइट भी बंद कर दी जाती है, पानी की व्यवस्था नहीं है, पानी का टैंक भी यहाँ से हटा दिया जाता है। तो इस तरह हमको काफ़ी परेशानी आ रही है इस खुले आसमान में। मतलब यहाँ हमारी बहन, बहन बेटियाँ भी हैं, बहुत परेशानी हो रही है यहाँ पे हमको कुल मिला के। लेकिन सरकार फिर भी हमारी कोई भी सुध नहीं ले रही है।
लगभग दस से बारह तेरह दिन हो गए आज धरना करते हैं। हमारा जो रोजगार था वो सरकार ने ले लिया है। हम तो सरकार से, भजनलाल सरकार से यही मांग करते हैं, जो हमारा रोजगार था वो हमें वापस दे दो। हम जो काम कर रहे थे घर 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 जन कल्याण का, लोगों तक अपनी योजना पहुंचा रहे थे सरकार की, वही वापस पहुंचाएंगे। जो पहले सरकारें पहुंचा करने काम दे रही थी वही काम हम फिर से करेंगे।
सरकार तो बहुत आश्वासन ही दे रही है, अभी तक अभी तक कुछ नहीं लिख-, लिखित में हमें कुछ नहीं दिया है और जब तक वो हमें लिखित में कुछ नहीं देंगे जब तक हम धरना जारी रखेंगे। हम।
हम Rajiv Gandhi Yuva Mitra यहाँ धरना स्थल पे इसलिए बैठे हैं कि जैसे भजन लाल सरकार बनी हमें पाँच हजार लोगों को बेरोजगार कर दिया।
पहले Rajiv Gandhi Yuva Mitra जो गई गत सरकार थी उन्होंने हमें लगाया, उसके बाद में हमने अठारह महीने काम किया और हमारा कार्य था लोगों तक जन कल्याणकारी योजना को पहुंचाना। लेकिन एक लेटर जारी होता पच्चीस बारह दो हज़ार तेईस को, बिना सूचना बिना नोटिस दिए हुए। हम संकल्प यात्रा में हमारी ड्यूटी लगी हुई थी, खुद कलेक्टर ने आदेश करके हमें लगाया था। उसके बाद में भी मैं, हमें हटा दिया। हमारा काम था केवल जन कल्याणकारी योजनाओं का प्रचार प्रसार करना, लेकिन सरकार ने एक ठप्पा देकर हमें अलग कर दिया कि ये तो कांग्रेस के आदमी है।
हमें इस सरकार ने आते ही एक नाम के कारण हटा दिया। केवल एक सरकारी, एक पार्टी विशेष का ठप्पा देकर राजीव गांधी जहां नाम आ गया वहां पार्टी विशेष बनाकर हमें हटा दिया गया, लेकिन ऐसा नहीं था। हमने केंद्र और राज्य की दोनों की कल्याणकारी योजनाओं को धरातल पर के लास्ट पे खड़े व्यक्ति तक हमने उन योजनाओं का फ़ायदा उनको दिलाया था।
अब इन सरकार को कौन बताए कि हमने केवल सरकार का काम नहीं किया था, हमने तो सर, हमने किसी पार्टी विशेष का काम नहीं किया था, हमने तो सरकार का काम किया था। पर इन्हों इनको कौन समझाए, केवल नाम के आधार पर हमें हटा दिया गया। हम तो ये कह रहे हैं कि हमें दीनदयाल उपाध्याय बन दीनदयाल उपाध्याय युवा मित्र बनने में भी कोई आपत्ति नहीं है, ना अटल युवा मित्र बनने में कोई आपत्ति है। हम तो सरकार की योजनाओं का फ़ायदा धरातल के खड़े हुए व्यक्ति, हर खड़े हुए लास्ट व्यक्ति तक उनका योजनाओं का फ़ायदा हम पहुँचाना चाहते हैं।